तो जो रिलेंटलेस मशीनरी है मैनचेस्टर सिटी की, वो मूव ऑन करती है जगरनॉट की तरह और बिल्कुल एक तरफा तरीके से हरा देती है arsenal को। ऐसा भी नहीं है कि ये जो टाइटल डिसाइडर था ये बहुत क्लोज था या फाइट दी हो arsenal ने, एक वन साइडेड अफेयर और Man City ने मेरे हिसाब से सिक्योर कर लिया है प्रीमियर लीग टाइटल। एक हाथ उनका ट्रॉफी पे है। ऑब्वियसली अभी भी वो दो पॉइंट पीछे हैं अगर आप टेबल पे नजर डालेंगे arsenal से, लेकिन दो मैच उन्होंने कम खेले तो मार्जिन ऑफ एरर भी आ गया अब मैनचेस्टर सिटी के पास इस रिजल्ट की वजह से। अगर वो एक मैच हार भी जाते हैं स्टिल उनके पास एक मैच होगा वो मेकअप करने के लिए डिफरेंस। और वर्स्ट केस सिनेरियो भी ऐसा है कि अगर मान लीजिए एक मैच हार गई जैसे Man City, बट स्टिल मुझे नहीं लगता कि that would be enough for Arsenal to make a comeback. और अभी arsenal को और भी कुछ मैचेस है, जैसे अभी arsenal को ब्राइटन से खेलना है, arsenal को न्यू कासल अवे खेलना है, जो कि एक डिफिकल्ट फिक्सचर होता है हमेशा। और चेल्सी को तो मैं नहीं बोलूँगा डिफिकल्ट फिक्सचर, वो चेल्सी और ब्रेंटफोर्ड की भी बात करेंगे। बट अगर आप फिक्सचर्स का रन इन देखेंगे तो Man City का जो फिक्सचर लिस्ट है वो थोड़ा सा ईजी है arsenal के कंपैरिजन में। तो लग रहा है अभी फिलहाल देख के कि Man City ने जो है टाइटल सिक्योर कर लिया, बट जैसा मैं कहता हूँ कि funny things happen in football, unexpected चीज़ें हो जाती हैं। बट क्या सिटी आपको मौका देगी वो अनएक्सपेक्टेड करने का? कल आप परफॉर्मेंस देखें सिटी का, it was a master class by Pep Guardiola और हाउंड कर दिया बिल्कुल arsenal को मिडफील्ड में। It was men versus boys. एक जो मैं डिसअपॉइंटिंग चीज कहूंगा arsenal के पॉइंट ऑफ व्यू से ये हुई कि एक स्पाइनलेस परफॉर्मेंस थी इतने बड़े मैच में। मतलब आपका पिछले पता नहीं कितने सालों में प्रीमियर लीग में तो सबसे बड़ा मैच है, आपके टाइटल डिसाइडर है पोटेंशियली, और आप इस तरीके की परफॉर्मेंस देते हो। मिडफील्ड में हाउंड हो गई बिल्कुल, arsenal ओवररन कर दिया पेप गार्डियोला ने, मौका ही नहीं मिला किसी भी तरीके का कंट्रोल रखने का arsenal को अपने पास। जो वाइड प्लेयर्स थे arsenal के, इवन हेसूस भी मैं बोलूंगा absolutely invisible, Martinelli, Saka, Jesus, Martinelli तो मुझे याद ही नहीं कि अगर बॉल आई भी हो उनके पास तो। और बहुत सवाल उठे थे कि आके इंजर्ड हैं, क्या काइल वॉकर खेलेंगे तो उस तरीके से मैनेज कर पाएंगे गेम में, लेकिन जवाब आपके सामने है। और जो क्वालिटी है Man City के पास, स्पेशली अगर आप वो केविन डी ब्रुयना का पहला गोल देखें, एब्सोल्यूट जीनियस, फ्लिक कर दिया अर्लिंग हालैंड ने बड़ी आराम से। ऑब्वियसली वहां पर कोई मौका नहीं है रॉब होल्डिंग के पास अर्लिंग हालैंड को फिजिकली आउट मसल करने का, लेकिन उसके बाद जो ड्रिबल किया केडीबी ने और जिस तरीके से उन्होंने वो प्लेस किया है, और मतलब हमको पता ही है कि जब बड़ा मैच होता है, बिग गेम, केव ऐसे ही नहीं बोला जाता केविन डी ब्रुयना को, जब भी बड़ा मैच होता है वो टर्न अप करते हैं Man City के लिए उन मैचेस में, और बहुत ही बेहतरीन फिनिश। लोग कह रहे थे कि रामसडेल को थोड़ा सा बेहतर वहां पे अटेम्प्ट करना चाहिए था उसको सेव करने का, मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि इतनी ज़बरदस्त प्लेसमेंट और पावर थी उसमें, वो एकदम परफेक्ट और एक्यूरेट शॉट था कि वो so near yet so far वाला जो सिनेरियो होता है कीपर्स के साथ, उस तरीके का शॉट था और उसमें कुछ नहीं हो सकता था।
लेकिन जो सेकंड गोल आया जॉन स्टोन्स का सेट पीस से, उससे मेरे हिसाब से गेम सील हो गई। और डिसअपॉइंटेड ऐसे होगी Man City की अर्लिंग हालैंड की हैट्रिक नहीं हुई या चार गोल नहीं मार पाए, इतने चांसेस मिले थे अर्लिंग हालैंड को। फोर वन तो स्कोर लाइन दिख रही है, it could have been six one seven one, इतने ज्यादा चांसेस मिले थे मैनचेस्टर सिटी को। और ये डोमिनेशन दिखाता है उनका, ये एक्सपीरियंस की जो मैं बात कर रहा था, ये एक रिलेंटलेसनेस की बात जो मैं कर रहा था, एक ऐसी टीम जिसको ट्रॉफीज जीतने की आदत है, एक ऐसा मैनेजर जो सीरियल विनर है, तो उसको पता है कि अगर प्रेशर आएगा तो सामने वाली टीम पे है। मुझे तो आदत है, मुझे पता है कि मुझे क्या इंस्ट्रक्शंस देने प्लेयर्स को। और सेम आप देखिए वो जो मैनेजर की जो पर्सनैलिटी है वो टीम पे रिफ्लेक्ट होती है। कल जिस तरीके से बर्नार्डो सिल्वा खेल रहे थे, केडीबी की मैंने बात करी, Rodri was really good, John Stones was really good. Haaland का अगर आप लास्ट गोल देखेंगे जो हालैंड ने गोल स्कोर किया है, बाल खोल दिए, ठीक है, स्टाइल मारने के लिए, और मतलब जो भी था कि गर्मी लग रही थी या मतलब क्या क्या था जो भी था, बाल खोल दिए और मतलब कॉन्फिडेंस दिखाया वो <laughs> कि पता है कि मैं प्रीमियर लीग रिकॉर्ड तोड़ने वाला हूँ, और स्टाइल से बिल्कुल तोड़ा प्रीमियर लीग रिकॉर्ड। और वो स्वैग दिखता है उनका, वो जो पर्सनैलिटी है, वो एक करिश्मा है, वो दिख रहा है इस टीम का, और वो रिफ्लेक्ट होता है प्लेयर्स जैसे हालैंड है, केडीबी है, जो फील्ड पे करते हैं उससे। और ये कहाँ से आता है? ये आता है आपके मैनेजर से, जो आपका मैनेजर आपसे करवाता है, उससे ये सारी चीज़ें स्टेम होती हैं। तो बहुत ही बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस, यहाँ पर आप उंगली बिल्कुल नहीं उठा सकते Man City से। और बस आप ये कह सकते हैं कि टाइटल में अगर कुछ से होना था इस मैच का तो आप बेहतर परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहे थे arsenal से, लेकिन अब चार मैच में आप देखिए तीन ड्रॉ और एक लॉस। आई थिंक कि किसी भी टाइटल रेस में जो क्लोज जा रही होती है बहुत ही डेट्रामेंटल फॉर्म है। अब यहाँ से मुझे नहीं लगता arsenal कमबैक कर पाएगी, बिकॉज मेंटेलिटी को बहुत ज़्यादा यहाँ पे फर्क पड़ा होगा। और one sided domination Manchester City का दिखाता है कि बाकी टीम्स और बाकी मैनेजर्स अभी कितना पीछे हैं पेप गार्डियोला से, and that too against a Man City जो कि ट्रेवल के लिए जा रही है, और it is looking very well within the reach. अब यहाँ से कुछ ही मैचेस हैं जो Man City को मैनेज करना है, पेप को मैनेज करना है to get the titles home. तो देखते हैं क्या होता है। But Erling Haaland again, what a signing, absolute steal. Premier League का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, मोहम्मद सालाह का जो 32 गोल्स का रिकॉर्ड था वो तोड़ दिया कल अर्लिंग हालैंड ने। और अभी भी पाँच छः गेम्स बचे हैं सीजन में, तो उससे पता चलता है कि वो कितने ज़्यादा और रिकॉर्ड्स बना सकते हैं। हो सकता है वो ऐसा एक रिकॉर्ड बना दे जो तोड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो आने वाले कई सालों तक। 34 गोल्स का रिकॉर्ड है एलन शीरर और आई थिंक एंड्रू कोल का, एंडी गोल और एलन शीरर का रिकॉर्ड है in a forty two game season. जब प्रीमियर लीग में 42 गेम्स हुआ करते थे, जब 21 टीमें होती थी, 22 टीमें होती थी, सॉरी, जब 22 टीमें होती थी तब जो है उसमें बयालीस गेम्स खेले जाते थे उस सीज़न में, तो तब उन्होंने थर्टी फोर गोल्स मारे हैं। और अगर हम थर्टी एट गेम सीज़न की बात करें, जो कि होता है अभी ट्रेडिशनली, अभी जो चला आ रहा है मॉडर्न टाइम में, तो उसमें मोहम्मद साला का रिकॉर्ड है थर्टी टू गोल्स का, जो कल अर्लिंग हालैंड ने तोड़ दिया है। तो congratulations to him and I definitely मतलब बिलीव कि वो थर्टी फोर, थर्टी फोर गोल्स वाला रिकॉर्ड भी तोड़ ही देंगे। और Man City ने यहाँ पर अब जो है पूरा एक प्रॉपर, प्रॉपर जो है यहाँ पर एक मार्कर ले डाउन कर दिया है कि हम हैं दादा, हम हैं डॉन इस लीग के, जिसको जीतना है उसको इतनी आसानी से नहीं जीतने देंगे। ज़रूर एक सेंस ऑफ बिलीफ था arsenal के पास, लेकिन अगर आपको Man City से कीप अप करना है तो वही इंटेंसिटी, वही टेनेसिटी, वही रिलेंटलेसनेस आपको कायम रखनी पड़ेगी throughout your Premier League campaign. और जिस तरीके का ड्रॉप आया भी arsenal का, uh, पिछले चार मैच में तीन ड्रॉ और एक loss, that is not good enough. और कि आप सोचे कि इस तरीके के आपके रिजल्ट्स आ जाएं और स्टिल you manage somehow कि आप सोचे कि हम टाइटल रेस में बने हुए हैं, और फिर आप अपना जो मैच है, आप दोनों मैच अपने हार गए Man City से, तो वो भी एक चीज़ है जो इस Man City टीम को और ज़्यादा खतरनाक बनाती है। तो ठीक है, अ, अ, कोई बात नहीं, there is lot to learn from Arsenal point of view. Again, किसी ने नहीं सोचा था कि arsenal इतना late into the season title race में भी होगी। तो kudos to Arteta and Arsenal, मतलब अपने आप में ही एक अचीवमेंट है और ओवर अचीव किया arsenal ने, जैसा मैं कहता हूँ, तो ज़्यादा डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। Look forward to positive things and build on from here मेरे हिसाब से। अब talking about intensity, tenacity, looking forward to positive things and building on from there, तो चेल्सी की बात करते हैं जहाँ पे ये कुछ भी नहीं है, there is no intensity, कुछ भी तरीके की टैक्टिकल अप्रोच नहीं है गेम में, uh, किसी भी तरीके का uh, कुछ भी नहीं दिख रहा है आपको फील्ड पे। मतलब अब देखिए, मैं बार-बार सेम चीज़ें नहीं बोलूँगा uh, कि क्यों, uh, क्या लाइनअप खिलाई, क्या बेकार लाइनअप थी, कैसी थी। देखिए लाइनअप देख के ही समझ आ गया था कि हम हारने वाले हैं। वो जो शुरू के कुछ अ, मिनट रियल मैड्रिड के अगेंस्ट काम कर गया, ज़रूरी नहीं था कि ब्रेंटफोर्ड के अगेंस्ट काम करे। आपके पास इतने अच्छे-अच्छे प्लेयर्स हैं, पता नहीं आप चुक्वुएमेका, मदुएके को आप बाद में लेके आए, ओबामियांग को आप सेकंड हाफ में लेके आए, आप स्टार्ट क्यों नहीं कराते उन प्लेयर्स को, क्यों गैलेगर को हर मैच खेलना है, क्या उनके कॉन्ट्रैक्ट में क्लॉज है और उनका रोल क्या है, मुझे समझ नहीं आ रहा। किसी भी प्लेयर का कोई रोल डिफाइंड नहीं है। जब आपको एस्पिलिक्वेटा को स्टार्ट कराना है, आपको पता है वो विंग बैक नहीं खेल सकते, तब भी आप वो डिसीजंस ले रहे हैं। तो लैम्पार्ड का मतलब मैं कह रहा हूँ, he is not a football manager. I think उनको पंडित बनना चाहिए या उनको लोअर लीग्स में मैनेज करना चाहिए। बट This will continue like this. और जब मैं कह रहा था कि हम ब्रेंटफोर्ड के अगेंस्ट नहीं जीतेंगे, चार पॉइंट जो हमारे आएंगे नॉटिंघम फॉरेस्ट और बोर्नमथ के अगेंस्ट ही आ सकते हैं हमारे चार पॉइंट। और जिस तरीके से हम खेल रहे हैं वो चार पॉइंट भी मुश्किल लग रहे हैं। रेलीगेट हम नहीं होंगे। There is absolutely nothing to play for. तो प्लेयर्स को भी नहीं पड़ी, मैनेजर के बस की नहीं है। और अब अगर मैं बोलूं कि नहीं लैम्पार्ड को सैक करके अभी तुरंत ले आओ पोचेटिनो को, तो वो प्रैक्टिकल नहीं है चीज़, तो हम फंस चुके हैं। और ओनर्स ने फ्रैंकली डिसीजन सही लिया था ग्रैहम पॉटर को सैक करने का, लेकिन आपके पास जब कोई प्लान बी नहीं था तो अब ये अगेन डिसीजन आपका बहुत गलत प्रूव हो रहा है। और ठीक है, अब मैं, मेरे पास ऐसा नया कुछ नहीं है बोलने के लिए जो मैंने पिछले तीन चार वीडियो में नहीं बोला हो चेल्सी को लेके। खत्म है, कुछ भी नहीं है। आप देखो स्टैमफोर्ड ब्रिज कल खाली खाली पड़ा था बिल्कुल, लोगों को इंटरेस्ट नहीं है। No one wants to watch this team, unrecognisable है ये जिस तरीके से चेल्सी खेलती है, क्या खेलते हैं हमको पता नहीं, गोल्स हम स्कोर कर नहीं सकते। ब्रेंटफोर्ड पता नहीं इससे पहले कुछ छः सात मैच में एक भी मैच नहीं जीती थी, एक ही गोल स्कोर किया था और हमने देखो कल फिर उनका वो स्ट्रीक तोड़ दिया। उसके बाद लगातार पांच मैच हम हार गए हैं और पिछले चौबीस प्रीमियर लीग गेम्स में, तेईस प्रीमियर लीग गेम्स में सिर्फ चार विन्स हैं हमारी। तो सारे जो गलत तरीके के रिकॉर्ड्स हैं हम सेट कर रहे हैं और मतलब और भी जो है अभी स्कोप है बिगड़ने का। इट कैन गेट मोर, मतलब और ज़्यादा वर्स होंगी चीज़ें, इट कैन गेट वर्स, इस और ज़्यादा ख़राब होगी हालत अभी। तो हमको arsenal से खेलना है, Man City से खेलना है, हमको न्यूकासल से खेलना है, तो अभी अभी मैनचेस्टर यूनाइटेड से भी खेलना है। ये चार मैच तो बचे हैं अभी हमारे, और ये चारों अवे है if I am not wrong. नहीं, न्यूकासल वाला होम पे है, arsenal अवे है, सिटी अवे है और यूनाइटेड अवे है। ये ये तीन मैचेस हमको अवे खेलने हैं, तो कैसे हम सरवाइव करेंगे पता नहीं। हो सकता है कि इन तीनों ही मैच में हम चार चार पांच पांच गोल कंसीड भी कर लें, जिस तरीके से हमारा सेटअप है। और प्लेयर्स मतलब बहुत ही ज़्यादा लॉस्ट लग रहे हैं, उनको किसी भी तरीके की कोई इंस्ट्रक्शन ही नहीं दी जा रही है कि आपको क्या करना है। बस ऐसा लग रहा है लैम्पार्ड एट रैंडम सिलेक्शन कर रहे हैं टीम का और वो टीम को खिला दे रहे हैं और होप कर रहे हैं कि कुछ हो जाए। तो अगर इसी तरीके से आप होप करेंगे तो तुक्के बाड़ी में एक आधा अगर कोई विन निकल आए तो निकल आए। बट uh, मजाक से हटके आई जेन्युइनली डोंट थिंक कि हम रेलीगेशन फाइट में है, बिकॉज आई थिंक गैप थोड़ा ज़्यादा है और uh, बाकी टीमें ना आपस में ही लड़ भिड़ के आपस में एक दूसरे को खा जाएंगी, मुझे ऐसा लग रहा है। तो उस केस में हमारी किस्मत अगर बहुत ही खराब हुई, वैसे तो सही बताऊं जिस तरीके से हम खेल रहे हैं ना, हम डिजर्व करते हैं रेलीगेट होना। तो एक बार आ, मतलब चलो रियलिस्टिकली अपन इस पे डिस्कस कर ही लेते हैं दो मिनट। तो 29 पॉइंट्स हैं लेस्टर के, ठीक है, और हमारे 39 है। वर्स्ट केस सिनेरियो लेते हैं अपन अब, लेस्टर, एवर्टन और साउथहैम्पटन, ये इन्हीं की बात करते हैं। तो इनके क्या है, फिक्सचर्स बहुत टफ है। उसके बाद जो रेलीगेशन थ्रेटेंड टीम्स अब जैसे लेस्टर है, आई डोंट थिंक सो वो 5 मैच में, अ, 4 विन्स ले लेंगी, वो 10 पॉइंट का, अ, गैप जो है उसको मेकअप कर लेगी। सेम विद एवर्टन, मुझे नहीं लगता कि वो 6 मैच में 4, अ, विन्स पिकअप कर सकते हैं। साउथहैम्पटन तो are already dead and buried. तो मैथमेटिकली भी मुझे नहीं लग रहा है, मतलब ठीक है वो एकदम ही कुछ चमत्कार हो जाए कि ऑन द ट्रॉट ही चली जाएंगे टीमें, लेकिन इन टीम्स को भी तो अभी और बेहतर टीम्स को खेलना है ना, मतलब they will also have their some of their games against the top 6 opposition. तो मैथमेटिकली मुझे नहीं लग रहा है कि मतलब, अ, पॉसिबिलिटी है, अ, मतलब पॉसिबिलिटी है बट प्रोबेबिलिटी ज्यादा नहीं है मुझे। इम्प्रोब मतलब पॉसिबल है बट प्रोबेबल नहीं है, कहते हैं ना उसको, काफी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि मतलब, अ, हम रुक जाएंगे <laughs> प्रीमियर लीग में। तो देखते हैं क्या होता है, बट, अ, जैसा मैंने कहा never say never in football. और, अ, क्या इंटरिम को सैक करके नया मैनेजर अभी ले आना चाहिए? अगर पोचेटिनो रेडी हैं तो प्लीज गेट हिम, क्योंकि इन एनी विच वे वो आएंगे ही जून में, तो अभी आप ले आओ, थोड़ा सा सीजन के पहले उनको और काम करने का मौका मिल जाएगा। 4-5 मैच हो सकता है लास्ट के जो 3 मैच है उनमें कुछ हम हाई पे फिनिश कर दे सीजन, तो फैंस को थोड़ा सा, प्लेयर्स को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिल जाए, बस ये हो सकता है मैक्सिमम, बाकी और कुछ भी नहीं है। एंड अगर चेल्सी यहाँ से बचे हुए सारे मैचेस भी हार जाए, बाकी 6 के 6 मैच भी हार जाए, तो भी आप सरप्राइज फील मत कीजिएगा। And we might finish fifteenth या सिक्सटीन्थ इन द टेबल. एक ही बात है, आप चाहे 10th फिनिश करो चाहे आप, अ, सेवनटीन्थ फिनिश करो, बस 18, 19, ट्वेंटिएथ फिनिश मत करो। और अब देखो कि आपको अगले सीजन में क्या करना है। तो आपकी क्या राय है, please do let me know in the comment section. फिर मिलते हैं आप लोगों से जल्दी, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर एंड पीस।